सब्सक्राइब करिए beyond soch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका beyond soch चैनल में। तो ये वीडियो नॉर्मल वीडियो से थोड़ा सा अलग है क्योंकि जिस टेक्नोलॉजी के बारे में आज हम बात करेंगे वो आज की डेट में पॉसिबल नहीं है, लेकिन in the next upcoming decades ये टेक्नोलॉजी ज़रूर पॉसिबल होगा। तो फिलहाल अभी के लिए बस एक science fiction है। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको ये वीडियो से कुछ अलग जानने मिलेगा। तो चलिए लेट्स बिगिन। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे human teleportation के बारे में। Human teleportation आने वाले डेकेड में एक ऐसा आविष्कार होगा जो पूरी कायनात को बदल देगा। दोस्तों, आपने नारद मुनि को देखा ही होगा,
नारायण नारायण, कहीं भी प्रकट।
अगर नहीं तो कम से कम आपने एक्समैन, नाइट क्रॉलर या डॉक्टर स्ट्रेंज इन फ्रिक्शनल कैरेक्टर को देखा ही होगा जिनके पास teleportation पावर है, जिधर एक सेकंड में यहाँ से गायब और दूसरी जगह पे प्रकट। So you can become Narad Muni या Doctor Strange in the next upcoming decades. ये human teleportation है दोस्तों, it can be possible in the future. और दोस्तों, आज की डेट में ऐसे टेक्नोलॉजीज पर रिसर्च हो रहा है जो आने वाले डेकेड्स में पूरी दुनिया को बदल देगा, और उसमें से एक आविष्कार है human teleportation. दोस्तों, आप ही एक बार सोचो, जब आने वाले जनरेशन को पता चलेगा कि हम आज हजार किलोमीटर का डिस्टेंस एक घंटे में तय करते हैं, तो वो लोग हंसेंगे हम पे कि ये लोग को एक से दो घंटे लग जाते हैं, लेकिन हमें तो एक से दो सेकंड में यहाँ से वहाँ। तो फाइनली दोस्तों, आपको teleportation का मतलब अब समझ में आ ही गया होगा। तो दोस्तों, अभी हम बात करते हैं कि आज की डेट में human teleportation क्यों पॉसिबल नहीं है और इस टेक्नोलॉजी को रियल वर्ल्ड में लेके आने के लिए क्या-क्या चैलेंजेस फेस करना पड़ेगा और teleportation आज पॉसिबल है तो भी किस हद तक पॉसिबल है। दोस्तों, teleportation आज की डेट में पॉसिबल है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एटम्स और फोटॉन्स के लिए ही। Professor Michio Kaku, जो बिलोंग करते हैं City University New York से, जिन्हें Mr Parallel Universe भी कहा जाता है, इन्होंने एटम को teleport किया था 2012 में और इस प्रोसेस को इन्होंने film भी किया था। और फोटॉन्स जो एक एलिमेंट है लाइट का, इसे भी बहुत पहले teleport कर दिया गया था।
तो ये होता कैसे है? इसका चैलेंज ये है कि हमें एटम्स या किसी भी फिजिकल ऑब्जेक्ट को डीमटेरियलाइज करके उसे डाटा के फॉर्म में कन्वर्ट करना है और फिर उसके बाद उसे ट्रांसफ़र करके इसे रीअसेंबल करना है वापस एक फिजिकल फॉर्म में। तो ये प्रोसेस एक चैलेंज है teleportation में और इसे साइंस की लैंग्वेज में quantum teleportation भी कहा जाता है। तो ये एटम और फोटॉन्स के केस में हो गया है और Prof Kaku ये क्लेम करते हैं कि आने वाले कुछ सालों में मॉलिक्यूल्स teleportation भी पॉसिबल होगा। और कुछ साइंटिस्ट के हिसाब से अगर मॉलिक्यूल्स को टेलीपोर्ट करना पॉसिबल है तो कुछ ही सालों में human teleportation भी पॉसिबल होगा। Human teleportation आज इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि एटम्स के केस में तो एटम्स को डीमटेरियलाइज करके और ट्रांसफ़र करके रीअसेंबल कर दिया जाएगा, लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि जब ह्यूमंस को टेलीपोर्ट कर दिया जाएगा तो वापस रीअसेंबल होगा? क्योंकि teleportation प्रोसेस में तो पहले ह्यूमन को एटम्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद डाटा के फॉर्म में ट्रांसफ़र करके रीअसेंबल करना पड़ेगा। तो चैलेंज ये है कि इंसान teleportation के बाद जिंदा रहेगा या नहीं, या रीअसेंबल हो पाएगा भी या नहीं, और अगर रीअसेंबल हो भी गया तो उसका एग्जैक्ट क्लोन बॉडी फॉर्म होगा भी या नहीं। तो ये सब चैलेंजेस है कि आज की डेट में, और इसलिए human teleportation आज तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन इतना तो दावा है कि कुछ आने वाले 50 से 100 साल में human teleportation technology एग्जिस्ट करेगा और ह्यूमंस को भी teleportation पावर मिलेगा, जैसे कि डॉक्टर स्ट्रेंज या नारद मुनि के पास है।
नारायण नारायण।
तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो से कुछ अलग सीखने मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही कमाल के इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे लर्निंग।